हेलो दोस्तों, मैं उमा शंकर स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल एकेडमी ऑफ Economics में। तो आज हमारा जो टॉपिक है, आज लास्ट वीडियो में, लास्ट क्लास में मैंने आपको जो कराया था वो NATIONAL INCOME का पूरा फुल कॉन्सेप्ट समझाया था कि किस तरीके से NATIONAL INCOME को INCOME METHOD के थ्रू निकालते हैं। INCOME METHOD का लास्ट क्लास में पूरा टॉपिक आपको समझाया गया है। I hope कि आपने वो वाली पूरी की पूरी वीडियो देख ली होगी और अपने पास सारे के सारे नोट्स बना लिए होंगे। तो अब हम चलते हैं थोड़ा सा और आगे, आगे का सफ़र तय करते हैं। आज हम कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे, question practice of INCOME METHOD। मैंने अपना <clears throat> लास्ट के जो क्लासेस हैं उसमें आ, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप पीछे की क्लासेस को देख सकते हैं, क्योंकि NATIONAL INCOME का जो टॉपिक है numerical पार्ट आपको बिना पीछे की वीडियोस देखे हुए समझ में नहीं आएगा। इसीलिए दोस्तों एक बार आपको लिंक में, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को जाके क्लिक करके वहाँ से वीडियो देख लेना और उसके बाद इस वीडियो के जो क्वेश्चंस हैं वो आप सॉल्व करना। I hope कि आपको पूरा क्वेश्चंस का पैटर्न, पूरा क्वेश्चंस के फॉर्मूले सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे। मैंने सारा डिटेल में बता रखा है। हमारी NATIONAL INCOME के INCOME METHOD की जो लास्ट वीडियो, वीडियो नंबर 3 जो है, आप उसको देखोगे तो उसमें पूरा मैंने डिस्क्राइब करा हुआ है। आज हमारी जो क्लास है आज की, वो सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के लिए है। तो जी हाँ दोस्तों, चलो हम देखते हैं क्वेश्चंस। मैंने फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर लिखा हुआ है। पहला क्वेश्चन है, इसमें <clears throat> मिक्स इनकम दे रखा है, मिक्स इनकम दे रखा है 200, ऐसे ही ओल्ड एज पेंशन दे रखा है 20, डिविडेंड्स दे रखे हैं 100, ऑपरेटिंग सरप्लस 900, वेजेस सैलरी 500, प्रॉफिट दे रखा है 400, employer contribution to social security दे रखा है इसमें 50, NFIA net factor income from abroad आपको दे रखा माइनस का 10, कंजम्पशन ऑफ फिक्स कैपिटल इसमें दे रखा है 50, और यहाँ पर एनआईटी आपको दे रखा है 50। एंड में इस क्वेश्चन में ये बोला गया है calculate, calculate national income, calculate national income. देखो जी, NATIONAL INCOME क्या होता है पहले तो आप इसको समझो। जब भी ऐसा कुछ लिखा रहे कैलकुलेट NATIONAL INCOME, तो समझ जाना मैंने अपनी जो बेसिक कन्वर्जन पीरियड वाली टॉपिक जो कराया था उसमें मैंने कुछ 12 टर्म लिखवाई थी। वहां पर जो 6 टर्म लिखी थी 6 नंबर पे, वो क्या था, N N P F C, इसी को हम कहते हैं NATIONAL INCOME। क्या कहते हैं? Net national product at factor cost. तो जी हाँ, हमें इसमें क्या निकालना है, कैलकुलेट करना है NATIONAL INCOME। तो देखते हैं इस, ये हमारा INCOME METHOD है। इससे पहले मैंने value added method कराया और value added method को हमने करते टाइम मैंने आपको पूरा, अ, उसकी सारी ट्रिक्स बताई, कैसे कैसे क्वेश्चन सॉल्व होते हैं, कैसे कैसे क्वेश्चन आपके पेपर में दिए जाते हैं। अब हम बात कर रहे हैं INCOME METHOD में। INCOME METHOD जो है इससे भी काफ़ी ट्रिकी क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं, जो कि बच्चे काफ़ी, अ, बार अनजाने में गलती कर देते हैं। तो दोस्तों एक बार आप ध्यान से देखिए, आपसे कोई भूल ना हो। देखिए हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सॉल्यूशन नंबर हमारा क्वेश्चन नंबर वन का, और सबसे पहला देखो मैंने वहां भी आपको बोला था स्टेप यूज करने हैं। स्टेप वन, स्टेप वन मैंने आपको बताया था स्टेप वन में क्या करना है। सबसे पहले we calculate, we calculate NDP at FC, NDP at FC, we calculate NDP at FC, it means we calculate domestic income. तो डोमेस्टिक इनकम आपको निकालनी है। डोमेस्टिक इनकम, डोमेस्टिक इनकम पहले स्टेज, पहले स्टेप में आपको यही निकालनी है। आप यहां देखते रहिए क्योंकि स्टेप वन जो आपका है ना ये काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन में कुछ भी दे रखा हो, कुछ भी पूछ रखा हो, आपको सबसे पहले स्टेप वन कैलकुलेट कर देना है। और स्टेप वन निकालने के लिए हम लिखते हैं NDP, NDPFC equal to COE plus OS plus MI. देखो जी, COE कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज, मैंने आपको लास्ट वीडियो में इसके बारे में पूरी सारी चीजें समझाई थी, तो आई होप कि आपको वहां से आपने कर लिया होगा और आप समझ जाओगे। अगर नहीं किया है तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में नीचे जाओगे तो आपको वीडियो थ्री का लिंक दिया होगा, उस लिंक पे जाकर के INCOME METHOD को पहले पूरा समझना और उसके बाद आप क्वेश्चंस पे आना। ओके, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले क्या करना है आपको, सीओई। सीओई क्या है? Compensation of employees, compensation of employees. दूसरा ऑपरेटिंग सरप्लस, ओके। तीसरा MI, mixed income, mixed income. तो हमें तीन चीजें प्लस करनी है। अब देखिए इसमें सबसे पहले हम देखें तो सीओई, अगर सीओई नहीं दिया होता है, अगर compensation of operating, sorry compensation of employees अगर नहीं दिया होता है तो हम क्या करते हैं, इसके कंपोनेंट्स यूज कर लेते हैं। कंपोनेंट्स मैंने बताए थे, क्या क्या बताए थे? सबसे पहले मैंने बताया था wages and salary, wages and salary होता है तो हम क्या कर देंगे, वेजेस एंड सैलरी को 500 यहां पर प्लस कर देंगे। प्लस और क्या होता है इसके अंदर, और दूसरे नंबर पे यहां पर दे रखा है Employer contribution to social security, जब आपका कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज नहीं दिया होता है तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज को निकालने के जो इसके कंपोनेंट है उनको हम यूज कर लेते हैं, तो इसकी वैल्यू दे रखी है फाइव, अ, जीरो फिफ्टी। प्लस इसमें एक चीज और होती है, वो क्या है, वो है रिटायरमेंट पेंशन। तो जी हाँ दोस्तों, हमें क्या करना है, प्लस करना है यहां पर रिटायरमेंट पेंशन। देखिए इस क्वेश्चन में कहीं पर भी रिटायरमेंट पेंशन नहीं दी हुई है, यहां पर ये ओल्ड एज पेंशन दी हुई है। Old age pension, old age pension को NATIONAL INCOME में इंक्लूड नहीं करते हैं, तो ये इंक्लूड नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि ये ट्रांसफर इनकम का पार्ट होता है। ओल्ड एज पेंशन वो होती है जो without any work, without any, uh, rendering services ये रिसीव हो जाती है। ठीक है, तो हम यहां क्या कर देंगे, जीरो प्लस कर देंगे, क्योंकि रिटायरमेंट पेंशन तो है ही नहीं। ओके, कर दिया। आगे चलते हैं ऑपरेटिंग सरप्लस। देखो जी, ऑपरेटिंग सरप्लस अगर सबसे पहले तो आप ये देखो क्वेश्चन के अंदर कहीं पर ऑपरेटिंग सरप्लस दिया हुआ है, जी हाँ दिया हुआ है, दिया हुआ है तो बात ही खत्म। इन केस अगर ये नहीं दिया होता तो हम क्या करते, तो हम वही ऑपरेटिंग सरप्लस इक्वल टू क्या होता है, rent and royalty plus interest plus profit, इनको प्लस कर लेते हैं और निकाल के वैल्यू पुट कर देते हैं। लेकिन यहां तो हमें दिया दे रखा है, तो हम इसकी वैल्यू को यहां डाल देंगे 900। इसके बाद नेक्स्ट यहां पर दे रखा है मिक्स्ड इनकम। मिक्स्ड इनकम कितना है, 200। अब हम तीनों को प्लस कर लेंगे, ये हो जाएगा 900 प्लस 200, 1100 प्लस 500 क्या हो जाएगा 1600, और ये 50, तो ये आएगा रुपी 1650 करोड़। देखो जी, मैंने करोड़ यूज करा है यहां पर, आप कुछ भी यूज कर सकते हो। क्वेश्चन में यहां पर दे रखा होगा, जिसमें भी डाटा गिवन रहेगा वहां मेंशन होगा, ऐसे ऐसे लिखा होगा इन करोड़, तो मैं इन करोड़ लिखा तो मैंने करोड़ यूज कर लिया। ठीक है, ये आपका स्टेप 1 पूरा हो गया। ओके, इस तरीके से आप इसको हाईलाइट कर सकते हो स्टेप 1 को। ये आपका अभी फाइनल आंसर नहीं है, ये क्या है, स्टेप 1 का आंसर आ गया। अब हम क्या करेंगे, स्टेप 2 निकालेंगे। स्टेप टू, स्टेप 2 हमारा क्या होगा, फाइनल सॉल्यूशन। वी कैलकुलेट क्या, we calculate national income, we calculate national income, national income. तो हम NATIONAL INCOME निकालेंगे यहां पर। ठीक है जी, तो देखिए N N P F C, मैंने स्टार्टिंग की फर्स्ट वीडियो दी थी कन्वर्जन पीरियड, कन्वर्जन पीरियड की वीडियो दी थी। उस वीडियो में, उस क्लास में मैंने कन्वर्जन पीरियड सिखाया था। कन्वर्जन पीरियड का मतलब क्या होता है, जैसे कि एनडीपी एफसी से हमें एनएनपीएफसी पे जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, या जीडीपी एमपी से एनडीपी पे जाने के लिए क्या करना पड़ता है, सेम वो कन्वर्जन पीरियड में बता रखा है मैंने। वहां से आप एक बार अगर समझ में नहीं आया, नहीं आ रहा है आपको ये, तो वहां से पहले उसको देखना, फिर आप इसको करना, इजीली समझ जाओगे। तो हम क्या करेंगे, national income निकालेंगे, लेकिन हमें क्या दिया हुआ है, डोमेस्टिक इनकम दे रखा है एनडीपी एट एफसी। देखो जी, ये होता है नेट, नेट से नेट पे जाएंगे कोई चेंज नहीं होगा। ओके, डोमेस्टिक से हम कहां जा रहे हैं, नेशनल पे जा रहे हैं, और आपको पता है नेशनल के अंदर क्या प्लस होता है, एनएफआईए। नेशनल के अंदर हमें नेशनल कैलकुलेट करना है, डोमेस्टिक से नेशनल पे आना है, तो एनएफआईए इसमें इंक्लूड हो जाएगा। प्लस यहां पर एफ पी और पी सेम है, no change, F C F C same है तो नो चेंज, अदर कुछ भी नहीं है। तो हम क्या कर देंगे, यहां पर इसकी वैल्यू पुट कर देंगे। इसकी वैल्यू दे रखी है 1650 प्लस में देखो एनएफआईए कंपोनेंट नंबर 8 माइनस का 10 दे रखा है, तो हम यहां पर माइनस का 10 पुट कर देंगे और आपका फाइनल आंसर आएगा NNP at FC equal to rupee 1640 crore. This is your final answer. तो जी हाँ, इस तरीके से अगर आप क्वेश्चंस को सॉल्व करके आओगे तो आपको पूरे के पूरे नंबर दिए जाएंगे, आधा नंबर भी आपका नहीं कटेगा। तो जैसा कि मैंने अभी आपको जो क्वेश्चन कराया वो तो आपका हो गया। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 2 है यहाँ पर, और इसको एक बार देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 क्या है पहले देख लेते हैं। देखो जी, mixed income of self employed दे रखा है 500, ओल्ड एज पेंशन दे रखी है 200, 220, डिविडेंड्स 100, ऑपरेटिंग सरप्लस दे रखा है 300, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज दे रखा है इसके अंदर 1200, प्रॉफिट दे रखा है 400, employer contribution to social security दे रखा है 550, एनएफआईए दे रखा है 1010, और यहां पर दे रखा है कंजम्पशन ऑफ फिक्स कैपिटल ये दे रखा है आपका 100, और नेट, नेट इनडायरेक्ट टैक्स आपका 50 दे रखा है। और एंड में बोलता है calculate gross national product at market price. It means हमें जीएनपी एट एमपी निकालना है। ओके, तो देखते हैं सेम एज इट इज वही प्रोसेस अपनाएंगे जैसा कि हमने अभी क्वेश्चन नंबर 1 में किया था। सबसे पहले हमारा क्या आएगा, income method यूज कर रहे हैं हम। income method यूज करने के लिए स्टेप 1 क्या होगा, we calculate We calculate domestic income. सबसे पहले income method से क्या निकालते हैं, डोमेस्टिक इनकम निकालते हैं। तो income method यूज करके डोमेस्टिक इनकम निकाल दो। NDP at FC equal to COE plus OS plus MI होता है, ये आपको पता है। तो हम क्या करेंगे, यहां पर देखो COE compensation of employees component number twelve, ये फाइव, फाइव नंबर देखो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज दे रखा है ट्वेल्व हंड्रेड, तो हम वैल्यू पुट कर देंगे। अब देखो दोस्तों यहाँ पर काफी चीजें आपको गुमराह करने के लिए दे दी जाती हैं, जैसे कि ये employer contribution to social security, ये आपको वैसे ही दे रखी है फालतू में, इसका कोई यूज नहीं है। क्यों यूज नहीं है? क्योंकि हमें क्या दे रखा है, हमें ऑलरेडी सीओई गिवन है। जब सीओई गिवन होता है तो उसके कंपोनेंट को प्लस नहीं करते हैं, क्योंकि कंपोनेंट उसके अंदर ऑलरेडी इंक्लूडेड होते हैं। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, यहां पर इसको यूज नहीं करेंगे, ठीक है, तो इसको हम यूज नहीं करेंगे। नेक्स्ट इसमें ओल्ड एज पेंशन दे रखी है, तो हमारा पार्ट ही नहीं है इसका, इसको भी यूज नहीं करेंगे, ये फालतू की दी हुई है। नेक्स्ट ऑपरेटिंग सरप्लस, देखो जी यहां पर ऑपरेटिंग सरप्लस की वैल्यू दी हुई है थ्री हंड्रेड, तो हम क्या कर देंगे, थ्री हंड्रेड वैल्यू पुट कर देंगे, प्लस मिक्स इनकम दे रखा है, यहां पर मिक्स इनकम दे रखा है नंबर वन पे फाइव हंड्रेड, तो हम प्लस कर देंगे फाइव हंड्रेड। अब देखिए यहां पर एक इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं आपको, इसको नोट कर लेना। जब भी आपके क्वेश्चन पेपर में ऑपरेटिंग सरप्लस या सीओई कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय ये अपने नाम से दिए रख, दे रखे हों, तो इनकी जगह पे इनके कंपोनेंट को यूज नहीं करेंगे। हमें कंपोनेंट दे रखे होते हैं लेकिन उनका कोई इस्तेमाल नहीं करना है। क्यों नहीं करना? क्योंकि ऑलरेडी हमें जब वो वर्ड दे रखा है, कंपोनेंट हमें ऑलरेडी दे रखा है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर देखो ऑपरेटिंग सरप्लस दे रखा है हमें। अब ऑपरेटिंग सरप्लस के कुछ कंपोनेंट्स हैं, जैसे कि प्रॉफिट हो गया, प्रॉफिट का भी कुछ डिविडेंड हो गया, तो ये हमें सब दे रखे हैं, इनको यूज नहीं करना। क्यों नहीं करना? क्योंकि हमें कम ऑपरेटिंग सरप्लस ऑलरेडी दे रखा है, तो हमने ऑपरेटिंग सरप्लस की वैल्यू, ऑपरेटिंग सरप्लस की वैल्यू को ऐड कर दिया और एंड में हमें मिक्स इनकम दे रखी है उसको भी हमने ऐड कर दिया, और फाइनल आंसर हमारा आ रहा है बारह पाँच, बारह तीन पंद्रह और पाँच बीस, मतलब rupee two thousand crore. This is gross, this is domestic income, it means NDP at FC, ये आपका क्या है, डोमेस्टिक इनकम निकल गया। Same similarly step two, step two में हम क्या करेंगे, स्टेप टू में हम क्या करेंगे, जो हमसे पूछा है, तो देखो क्वेश्चन वन में हमसे NATIONAL INCOME पूछा तो हम NATIONAL INCOME लिख लिया था, लेकिन इसमें क्या पूछा है हमसे, जीएनपी, तो जीएनपी एट एमपी पूछा है तो एमपी यूज कर लेंगे। तो वी कैलकुलेट सेकंड स्टेप में जीएनपी, तो जीएनपी एमपी इक्वल टू क्या हो जाएगा, एनडीपी एफसी, ये हमें गिवन है। अब देखो जी से, सॉरी हमें क्या है, नेट से किस पे जाना है, ग्रोस पे जाना है। जब नेट से ग्रोस पे जाते हैं तो कन्वर्जन पीरियड मैंने कराया था आपको, नंबर वन मैंने कहा था ग्रोस और नेट होता है, तो नेट से ग्रोस पे जाते हैं तो प्लस क्या करते हैं, डेप, तो यहाँ प्लस क्या कर देंगे, डेप। और अगर ग्रोस से नेट पे आते हैं तो माइनस डेप होता है। क्लियर है? तो हम क्या जा रहे हैं, नेट से ग्रोस पे जा रहे हैं, तो हम क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे depreciation. Number two, number two मैंने बताया था डी और एन, नेशनल और डोमेस्टिक। तो देखो यहाँ डोमेस्टिक से नेशनल पे जा रहे हैं हम, जब डोमेस्टिक से नेशनल पे जाते हैं तो प्लस करते हैं क्या, प्लस कर देते हैं एन एफ आई ए, तो प्लस कर देंगे यहां पर N F I A. N F I A plus क्यों करा हमने, क्योंकि हमें डोमेस्टिक से नेशनल पे आना पड़ा है, इसीलिए हमने इसको प्लस कर दिया एन एफ आई ए को। एन एफ आई ए की फुल फॉर्म होती है net factor income from abroad. Component number eight देखो जरा यहां पर, आइटम नंबर आठ, net factor income from abroad. इसका मैंने फॉर्मूला पहले बता रखा है अपनी लास्ट वीडियो में, वीडियो नंबर थ्री में, वो आप डिस्क्रिप्शन में जाके एक बार चेक कर सकते हो, वहां से आपको मिल जाएगा अगर आप भूल चुके हो तो। दूसरा फैक्टर इनकम है, यहां पर क्या एफसी है और यहां पर एमपी है, तो हमें क्या करना है, एफसी से मार्केट प्राइस पे, एमपी मतलब मार्केट प्राइस। तीन नंबर, तीसरा नंबर मैंने बताया था कि एमपी और एफसी का रोल होता है, इन दोनों में एनआईटी का रोल होता है, एनआईटी, एनआईटी। मैंने कहा था अगर हमें फैक्टर कॉस्ट से मार्केट पे जाना है तो प्लस हो जाएगा एनआईटी, और मार्केट से अगर फैक्टर पे आना है तो माइनस हो जाएगा एनआईटी। तो हमें क्या करना है, फैक्टर से, फैक्टर कॉस्ट से मार्केट में जाना है तो प्लस कर देने हैं, प्लस कर देने क्या, एनआईटी। तो देखिए यहां पर हमें सारी वैल्यूज दे रखी है, ये दे रखा है दो हज़ार प्लस डेप्रीसिएशन, देखो कंजम्पशन ऑफ फिक्स कैपिटल दे रखा है, ये डेप्रीसिएशन ही होता है हंड्रेड प्लस एनएफआई आपको दे रखा है टेन प्लस एनआईटी आपको दे रखा है यहाँ पर फिफ्टी। तो इन सभी चीजों को यूज कर लोगे तो ये आपका हो जाएगा इक्कीस सौ साठ। तो final answer G N P M P equal to rupee twenty one hundred sixty crore इस तरीके से आप इसको हाईलाइट कर देना, तो ये आपका क्या हो गया, this is your final answer. तो देखिए अभी हमारे क्या हो गए, ये क्वेश्चन भी मैंने आपको करना सिखा दिया कैसे क्वेश्चन करते हैं। देखिए इस क्वेश्चन को हमने किया, अभी हम और आगे भी क्वेश्चंस करेंगे। अभी इन क्वेश्चंस को आप करिए, आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा। यदि आप हमारे इस अकेडमी ऑफ Economics चैनल पे न्यू न्यू ऐड हुए हैं या नए नए आए हैं तो प्लीज़ इस पर बने रहने के लिए आप नीचे, अ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है और हमें अप्रिशिएट करने के लिए आप हमें कमेंट में हमारी जो कमियां हैं, हमें, आ, आपको जो भी डाउट्स आते हैं वो हमें हमारे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं आप हमें। दूसरा हमारा एक अकेडमी ऑफ Economics का फेसबुक पेज है, वहाँ से भी फॉलो कर सकते हैं। वो सारी चीज़ें आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड हो जाएंगी। अभी के लिए थैंक यू सो मच।